नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम करने वाले हैं Practice Set 3.5 का क्वेश्चन नंबर 5, 6, 7 और 8, यानी कि चार क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। और इससे पहले के जो आपके क्वेश्चंस थे ना, 1 2 3 4, ये हमने पहले वाले वीडियो में सॉल्व किया था, यानी कि पिछले वीडियो में जिन्होंने भी नहीं देखा है आप लोग देख लीजिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। तो देखो इसमें क्या लिखा है कि divide the first polynomial by the second polynomial and find the remainder using remainder theorem. यानी हमें क्या करना है, यहाँ पे डिवीजन करना है और रिमाइंडर फाइंड करना है, लेकिन कौन से थियरम से, तो रिमाइंडर थियरम से, ठीक है। वैसे डिवीजन करने के अभी तक हमने कितने मेथड्स देख लिए हैं, तीन मेथड्स हमने देखे हैं। पहला हमने क्या देखा था, लॉन्ग डिवीजन मेथड, जिसमें क्या होता था, हम लोग इस तरीके से डिवीजन किया करते थे, बराबर। फिर हमने क्या देखा था, सिंथेटिक डिवीजन मेथड हमने देखा था, इस तरीके से किया करते थे। और फिर हमने लास्ट में देखा था लीनियर डिवीजन मेथड, है ना। अभी यहाँ पर हम क्या देखने वाले हैं, रिमाइंडर थियरम, है ना। तो ये जो रिमाइंडर थियरम है ना, जैसे कि वो जो तीनों मेथड्स हमने देखे थे उसमें हमें क्या-क्या मिलता था, जब हम डिवीजन करते थे तो हमें वहाँ पे क्वोशेंट भी मिलता था और रिमाइंडर भी मिलता था, दोनों चीज़ें मिलती थी। लेकिन ये जो रिमाइंडर थियरम है ना, इसमें हमें बस एक ही चीज़ मिलेगा, क्या मिलेगा, ओनली रिमाइंडर। यानी रिमाइंडर निकालने का सबसे आसान तरीका यही है, रिमाइंडर थियरम, ठीक है। तो क्या होगा, कैसे होगा, चलो आपको बताती हूँ। ये भी सिंपल ही है, देखिएगा आपको फटाक से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो, जब तक मैं मिटा रही हूँ तब तक आप मुझे बताओ कि कौन सा इसमें डिविडेंड होगा और कौन सा डिवाइजर होगा। चलो देखते हैं, मैं ही बता देती हूँ। हमें क्या करना है, पहले पोलिनोमियल को दूसरे पोलिनोमियल से डिवाइड करना है। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो पहला वाला है ना, ये क्या बनेगा, ये डिविडेंड बनेगा, ठीक है। तो डिविडेंड यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिविडेंड पोलिनोमियल, पोलिनोमियल यानी कि पी ऑफ एक्स, मतलब पी ऑफ एक्स क्या होगा, x square minus seven x plus nine, ठीक है। और डिवाइजर यहाँ पे क्या होगा, एक्स प्लस वन। तो ये देखिए मैं लिखती हूँ divisor which is equal to, मतलब डिवाइजर क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वन, ठीक। अब यहाँ पर हम लोग ना x का वैल्यू लेने वाले हैं, तो x का वैल्यू क्या लेंगे, देखिए यहाँ पे क्या है, x प्लस वन। तो ये जो प्लस वन है ना, इसका अपोजिट हम लोगों को लेना है। तो प्लस वन का अपोजिट क्या होगा, माइनस वन, यानी x का वैल्यू हमें माइनस वन लेना है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा, अब मैं यहाँ पे लिखूंगी by remainder theorem. Remainder theorem से जो हमारा रिमाइंडर है वो क्या होगा, अब ध्यान से देखते जाओ। बाय रिमाइंडर थियरम, एक क्वेश्चन आप लोग देख लो, फिर आगे वाले तो आपके लिए आसान हो जाएंगे क्योंकि सब में हमें यही काम करना है। बाय रिमाइंडर थियरम क्या हो जाएगा, रिमाइंडर मतलब हमारे पास पोलिनोमियल क्या है, p of x which is equal to क्या दिया है, X square minus seven x plus nine. तो इसमें हमें करना क्या होगा, x के प्लेस पे अभी माइनस वन हम रखने वाले हैं, है ना। तो यहाँ पे जो हमारा रिमाइंडर है ना स्टूडेंट, वो क्या होगा, आप ध्यान से देखते जाओ। Remainder which is equal to क्या होगा, p ऑफ माइनस वन, यानी अगर आपने p ऑफ माइनस वन निकाला तो वही आपका क्या कहलाएगा, रिमाइंडर कहलाएगा, ठीक है। तो p ऑफ माइनस वन का मतलब क्या होता है, हमें इस पोलिनोमियल में क्या करना है, जो x है ना उसका वैल्यू माइनस वन रखना है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है ना, इसके प्लेस पे हम लोग माइनस वन रखेंगे, फिर उसके बाद मतलब माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा, फिर सेवन इंटू एक्स, एक्स के प्लेस पर माइनस वन प्लस नाइन, तो माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा। देखो वन वन ज़ा वन और माइनस माइनस मिल करके प्लस, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, minus minus plus, seven one ज़ा सेवन प्लस नाइन। अब इनको सॉल्व करो, सात एक कितना होता है आठ, आठ प्लस नौ कितना हो जाएगा, आठ आठ सोलह एक सत्रह, यानी कि जो रिमाइंडर है ना वो हमें क्या मिला, मतलब पी ऑफ माइनस वन क्या मिला, सेवनटीन मिला, यानी कि रिमाइंडर यहाँ पे क्या मिला है हमको, सेवनटीन मिला है। तो आप लिख सकते हो remainder which is equal to seventeen. समझ में आया कि नहीं? अगर आप चाहो तो इसको वेरीफाई भी कर सकते हो किसी भी मेथड से। चलो सिंथेटिक मेथड से आपको ये वेरीफाई करके दिखाती हूँ। देखना जब आप इसको दूसरे मेथड से सॉल्व करोगे ना तो भी आपको वहाँ पे रिमाइंडर सेवनटीन ही मिलेगा। ओके, तो वो तो आपको करके बताना नहीं है, लेकिन बस आपके लिए मैं ये सॉल्व करने वाली हूँ सिंथेटिक डिवीजन मेथड से, ठीक है। तो सिंथेटिक डिवीजन में हमें क्या करना होता है, इस तरीके से लाइन खींचना होता है, बराबर। और फिर हम क्या करते हैं, जो डिविडेंड पॉलिनोमियल होता है उसके जो कोएफिशिएंट्स होते हैं वेरिएबल के, वो हमें यहाँ पे लिखना होता है। तो देखिएगा ये है ना हमारा पॉलिनोमियल, तो देखो यहाँ पर कुछ नहीं, मतलब क्या वन, तो ये यहाँ पर आ जाएगा वन। फिर उसके बाद इधर क्या है माइनस सेवन, तो यहाँ पे आएगा माइनस सेवन। यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे नाइन है तो यहाँ पे नाइन आ जाएगा। और इधर हम क्या लिखते हैं, तो जो डिवाइजर होता है, जैसे यहाँ पे एक्स प्लस वन है ना, तो प्लस वन का अपोजिट माइनस वन, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, जो पहला वाला नंबर रहता है उसको सीधा सीधा इधर उतार देने का, तो यहाँ पे आ जाएगा वन। फिर मल्टीप्लाई करो, माइनस वन प्लस वन, यहाँ पे आएगा minus one, minus seven minus one minus eight आ जाएगा, ठीक है। चलो फिर से मल्टीप्लाई करो, वन इंटू एट करेंगे तो एट और माइनस माइनस प्लस। अब इन दोनों को जोड़ो, नौ आठ कितना होता है, सत्रह होता है। तो देखो यहाँ पे जो रिमाइंडर है वो हमें क्या मिला, सेवनटीन मिला। और जब हमने ऐसे किया तो भी हमें जो रिमाइंडर है वो कितना मिला, सेवनटीन ही मिला। मतलब यहाँ पे जो हमको रिमाइंडर मिला है वो एकदम राइट है, ठीक है। अगर आप इसको किसी और मेथड से करते, लीनियर डिवीजन मेथड से, तो भी वहाँ पे रिमाइंडर आपको सेवनटीन ही मिलता, ठीक है। समझ में आया ना। तो जब भी रिमाइंडर आपसे पूछा जाएगा रिमाइंडर थियरम से, तो आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है क्वेश्चन को, ठीक है। चलो अभी दूसरा देखते हैं। तो अगर आप चाहो तो दूसरा खुद से भी ट्राई कर सकते हो, जैसे पहला वाला किया वैसे ही दूसरा वाला भी करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे सॉल्यूशन। डिविडेंड पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा, ये होगा ना, तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ डिविडेंड पॉलिनोमियल।
यानी कि पी ऑफ एक्स क्या होगा, टू एक्स का क्यूब माइनस टू एक्स का square plus a x minus a, ठीक है। फिर उसके बाद डिवाइजर क्या है, यहाँ पर मैं लिखती हूँ स्टूडेंट डिवाइजर, तो यहाँ पे डिवाइजर दिया गया है x माइनस ए। अभी हम क्या करेंगे, जो x है ना इसका वैल्यू क्या लेने वाले हैं, यस प्लस ए लेंगे, क्योंकि यहाँ पर क्या है माइनस ए है, तो अभी हम प्लस ले लेंगे, ठीक। फिर रिमाइंडर थ्योरम का हमें यूज़ करना है, तो यहाँ पर मैं लिखने वाली हूँ by remainder theorem. Remainder theorem से रिमाइंडर क्या होगा, सुनो सुनो ध्यान से, by remainder theorem, remainder theorem से जो हमारा रिमाइंडर है ना वो क्या हो जाएगा, वो होगा पी ऑफ ए। देखो अभी x के प्लेस पर हमें a लिखना है, ठीक है। तो इस पॉलिनोमियल में जहाँ पर भी x है वहाँ पर हम क्या लिखेंगे, a लिखेंगे। तो देखिएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्या दिया है पॉलिनोमियल टू एक्स का क्यूब, यानी कि यहाँ पे आएगा टू ए का क्यूब, बराबर। फिर माइनस टू इंटू एक्स के प्लेस पर ए लिखना है, ए का स्क्वायर प्लस यहाँ पे ए एक्स तो पहले से ही है ए, और एक्स के प्लेस पर हमें ए लिखना है, तो ए इंटू ए फिर माइनस ए, ठीक। फिर क्या करोगे, तो देखो यहाँ पे हम लिखेंगे टू ए का क्यूब फिर माइनस टू ए का स्क्वायर, फिर यहाँ पे देखो ए इंटू ए करने पे क्या आएगा, ए का स्क्वायर, फिर उसके बाद माइनस ए, ठीक। अब हमें क्या करना चाहिए, इतना तो हमने कर दिया, क्या इसके आगे हम इसको सॉल्व कर पाएंगे? जी हाँ बिल्कुल कर पाएंगे ना। देखिए टू ए का क्यूब, फिर ये देखो minus two a square plus a square, तो बोलो जल्दी से कितना आएगा, तो प्लस, अ, ये माइनस में है प्लस में, यानी कि माइनस होगा, तो जब हम माइनस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस ए का स्क्वायर, फिर इधर माइनस ए, समझा ना माइनस ए स्क्वायर कैसे आया। देखो दो में से एक जाएगा तो एक आएगा, और यहाँ पे ए स्क्वायर है ना वेरिएबल, तो ए स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो पी ऑफ ए हमें क्या मिला student, two a cube minus a square minus a, है ना। यानी कि रिमाइंडर यहाँ पे क्या मिला है, लिख दो remainder which is equal to two a का cube minus a square minus a, ठीक है। तो सेकेंड सब क्वेश्चन भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब चलिए हम लोग तीसरा कर लेते हैं, तीसरा यहीं पे कर दो या फिर इसको मिटा करके करूँ, चलो आप इसको देख लो ये दोनों को, फिर उसके बाद मैं आपको थर्ड वन बताती हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये रहा आपका थर्ड सब क्वेश्चन, तो इसमें भी हमें वही करना है, रिमाइंडर थ्योरम से इसमें रिमाइंडर फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिखने वाली हूँ सॉल्यूशन। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर डिविडेंड पॉलिनोमियल क्या होगा और डिवाइजर क्या होगा। डिविडेंड पॉलिनोमियल, यानी कि P ऑफ़ m। देखिए इसमें वेरिएबल क्या है, m है ना, इसके लिए मैंने इधर क्या लिखा है, P ऑफ़ m लिखा है, ठीक है। क्या हो जाएगा, 54 m cube plus 18 m square minus twenty seven m plus five, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर डिवाइजर क्या होगा, डिवाइजर m माइनस थ्री है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए m माइनस थ्री है ना, तो अभी माइनस थ्री का अपोजिट हम लेने वाले हैं, तो माइनस थ्री का अपोजिट क्या होगा, प्लस थ्री। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया प्लस थ्री। फिर हम क्या करेंगे, रिमाइंडर थ्योरम से इसको हम सॉल्व करेंगे, तो क्या लिखेंगे, बाय रिमाइंडर थ्योरम। तो रिमाइंडर क्या होगा, पी ऑफ रिमाइंडर, ये होगा पी ऑफ थ्री है ना। तो इसमें हम क्या करेंगे, जहां पर भी m है वहां पर अभी हम कौन सा वैल्यू रखने वाले हैं, थ्री लिखने वाले हैं, ठीक है। तो P of three which is equal to, बताइए, ये देखिए यहाँ पर है 54, लिख दिया मैंने 54, m का क्यूब है ना, तो अभी m के प्लेस पर हमें क्या लिखना होगा, थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री का क्यूब प्लस एटीन, फिर m का स्क्वायर यानी कि यहाँ पे आ जाएगा थ्री का स्क्वायर, फिर माइनस ट्वेंटी सेवन, एम के प्लेस पर क्या लिखने वाले हैं, थ्री, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया थ्री, उसके बाद प्लस फाइव। चलो इसको सिंप्लीफाई करो, आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे आएगा फिफ्टी फोर इंटू थ्री का क्यूब करो, कितना आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा student twenty seven plus eighteen into three का स्क्वायर करेंगे तो नाइन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, फिर आ गया टू, थ्री टू ज़ा सिक्स और सेवन एट, यानी कि यहाँ पे एटी वन आ जाएगा प्लस फाइव। फिर हमें क्या करना है, तो मल्टीप्लिकेशन करना है, पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं। देखो फिफ्टी फोर और ट्वेंटी सेवन, चलो फटाफट से करते हैं, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, टू आ गया, सेवन फाइव से कितना होता है थर्टी फाइव, thirty five plus two thirty seven, फिर टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, जोड़ो आठ और सात सात मतलब पंद्रह का पाँच, एक आया तीन एक चार, मतलब वन, क्या लिखा है मैंने, वन फोर फाइव एट, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे वन फोर फाइव एट, फिर प्लस मल्टीप्लाई करेंगे नाइन एट से क्या होता है, जल्दी सोचिए, सेवेंटी टू है ना, सेवेंटी टू का टू सेवन आ गया, वन नाइन से नाइन, नौ और छः कितना होता है सोलह, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा one hundred and sixty two, one six two, फिर minus eighty one plus five. चलो अभी आगे देखते हैं, तो क्या होगा यहाँ पर, प्लस किया जाए या फिर माइनस किया जाए, तो पहले इन दोनों को प्लस कर देते फिर बाद में माइनस कर देंगे, है ना। पहले इन दोनों को प्लस करते हैं, देखो आठ और दो कितना होता है, आठ दो दस, एक आ गया, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह एक बारह का दो एक आया, फिर एक और चार पाँच एक छः और यहाँ पर एक आ जाएगा, फिर minus eighty one plus five. चलो एक काम करते हैं, इसको पाँच मतलब इसको और इसको जोड़ देते तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा, यहाँ पे दो, यहाँ पे छः और यहाँ पे एक, यानी कि सोलह सौ पच्चीस। अब इसमें से एटी वन को चलो माइनस करते हैं, तो पाँच में से एक गया तो चार, ऐसे होगा ना। फिर बारह में से आठ गया तो बारह में से आठ जाएगा तो कितना आएगा, चार आएगा, है ना, आठ नौ दस ग्यारह बारह। फिर यहाँ बचा पाँच, तो यहाँ पे पाँच और यहाँ पे एक, यानी कि वन फाइव फोर फोर, ये हमें क्या मिला, रिमाइंडर मिला, है ना। तो चलिए लिख देते हैं लास्ट में, और यहाँ पे क्या लिखेंगे कि पी ऑफ थ्री यानी कि रिमाइंडर क्या मिला है, वन फाइव फोर फोर, ठीक है। This is your final answer. आप देख सकते हो यहाँ पर आपका ये जो फिफ्थ क्वेश्चन था वो होता है कंप्लीट, ठीक है। तो ये होता है रिमाइंडर थ्योरम। बताओ रिमाइंडर थ्योरम आसान था ना। अभी देखना इसके आगे हम लोग एक और थ्योरम देखने वाले हैं, फैक्टर थ्योरम, ठीक है। तो वो भी सिंपल है, चिंता मत करो, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे सारी चीज़ें हम सीखते जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, इसमें क्या लिखा है कि अगर हम इस पॉलिनोमियल को ये वाले पॉलिनोमियल से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है, और रिमाइंडर कितना आता है, फिफ्टी आता है, तो फिर हमें फाइंड करना है, किसका वैल्यू फाइंड करना है, तो एम का वैल्यू हम लोगों को फाइंड करना है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, सुनिए ध्यान से, हमें यहाँ पे क्या दिया गया है और क्या निकालना है। तो हमारे पास ना रिमाइंडर दिया है, जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में हम क्या कर रहे थे, रिमाइंडर निकाल रहे थे ना, लेकिन इसमें रिमाइंडर दिया गया है, कितना दिया है बच्चे लोग, फिफ्टी दिया है, ठीक है। अभी इसकी मदद से हमें m का वैल्यू फाइंड करना है, तो हम कैसे करेंगे, तो देखिए ये हमारा डिविडेंड पॉलिनोमियल है, क्योंकि जिसको डिवाइड किया जाता है वो डिविडेंड होता है और जिससे हम डिवाइड करते हैं वो होता है डिवाइसर, ठीक है। तो ये हो गया डिविडेंड और ये हो गया डिवाइसर। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर रिमाइंडर थ्योरम ही हम लगाने वाले हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम इसका अपोजिट लेंगे, y प्लस वन है ना, y प्लस टू है, तो ये जो प्लस टू है इसका अपोजिट हम लेंगे, तो प्लस टू का अपोजिट क्या हो जाएगा, माइनस टू। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि take y which is equal to minus two, और बाकी ऊपर वाला आपको समझ में आया ना, मैंने क्या लिया, p of y, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल क्या है y, इसके लिए इसमें y लिखा है, ठीक है। चलो अभी देखते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे by remainder theorem, by remainder theorem. Remainder theorem से अगर हम इसको सॉल्व करें तो रिमाइंडर क्या होगा, remainder which is equal to क्या होगा, p of minus two. और देखो क्वेश्चन में रिमाइंडर कितना दिया है स्टूडेंट, फिफ्टी दिया है, यानी p of माइनस टू किसके इक्वल होगा, तो फिफ्टी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अभी p of माइनस टू का मतलब क्या हुआ, ये जो डिविडेंड पॉलिनोमियल है ना, इसमें हम लोग y के प्लेस पे लिखने वाले हैं माइनस टू। तो चलो देखते हैं यहाँ पर क्या है, y क्यूब है, यानी यहाँ पे क्या आएगा, माइनस टू का क्यूब, फिर माइनस फाइव इंटू वाई के प्लेस पर माइनस टू, तो यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर आ जाएगा, plus seven into minus two plus ये देखो माइनस, ये m के प्लेस पर माइनस टू आएगा, ठीक है, विच इज़ इक्वल टू, ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो पचास के इक्वल हो जाएगा। देखो इसके प्लेस पे हमने ये पूरा लिखा है ना, और ये फिफ्टी।
अब देखो माइनस टू का क्यूब करो तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी कि यहाँ पर एट आएगा। और देखो प्लस आएगा कि माइनस आएगा, तो तीन बार इसको देखो minus minus plus, plus minus minus, यानी कि यहाँ पर ये माइनस में आ जाएगा। फिर इधर क्या है देखो माइनस फाइव इंटू माइनस टू का स्क्वायर करो, टू टू ज़ा फोर और माइनस माइनस मिल करके प्लस, उसके बाद सेवन टू ज़ा क्या होता है फोर्टीन, प्लस माइनस माइनस, यानी कि यहाँ पे आएगा माइनस फोर्टीन, समझ में आया ना। फिर उसके बाद देखो प्लस माइनस माइनस, यानी कि माइनस टू हो जाएगा which is equal to fifty. उसके बाद इधर माइनस एट है, रहने दो कोई बात नहीं, दोनों का मल्टीप्लाई करो माइनस फाइव इंटू फोर, तो फाइव फोर से क्या होता है ट्वेंटी, यानी कि माइनस ट्वेंटी आ जाएगा, minus fourteen minus two which is equal to fifty. हमें किसका वैल्यू फाइंड करना था यहाँ पर, एम का वैल्यू फाइंड करना था ना, तो ये देखो एम के प्लेस पर हमें एम ही रहने देना था, क्योंकि इसमें वेरिएबल क्या है वाई है ना, तो एम के प्लेस पर कुछ भी आपको नहीं लिखना है। देखो मैंने ये गलती से लिख दिया, तो अभी मैं इसको सही करती हूँ। यहाँ पे m के जगह पे तो m ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें वेरिएबल तो y दिया गया है। यहाँ पर m लिखना, यहाँ पे m आएगा प्लस m, ठीक है ना। चलो देखते हैं आगे। अब यहाँ पर क्या होगा, तो सबके सब माइनस में है, जब सबके सब माइनस में है तो सब जुड़ जाएंगे। तो चार जीरो आठ, आठ चार कितना होता है बारह, बारह का दो एक आया, दो एक तीन एक चार, यानी कि फोर्टी टू, और ये भी किसमें माइनस में, plus m which is equal to fifty. अब ये जो माइनस फोर्टी टू है इसको उस साइड भेजेंगे तो जब ये उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी कि फिफ्टी प्लस फोर्टी टू दोनों को जोड़ो कितना आएगा नाइन्टी टू, यानी कि m का वैल्यू हमें क्या मिला यहाँ पर नाइन्टी टू मिला। हमें m का वैल्यू ही निकालना था ना, तो आप देख सकते हो m का वैल्यू हमने निकाल लिया। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि value of, therefore value of m which is equal to is ninety two, ठीक। तो फाइनली क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर कंप्लीट हुआ, आप देख सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम देखेंगे फैक्टर के बारे में, ठीक है। फैक्टर का मतलब क्या होता है, जैसे मैंने ना यहाँ पे क्या लिया है, सिक्स लिया है, ठीक है। और मैंने आप लोगों से सवाल पूछा कि बताइए कि ये जो टू है ना सिक्स का फैक्टर है या फिर नहीं है। तो आप क्या करोगे, इसके लिए आप ना डिवाइड करोगे, किसको डिवाइड करोगे, सिक्स को डिवाइड करोगे, किससे, टू से, है ना। तो चलो फिर इसको हम डिवाइड करते हैं, तो टू थ्री ज़ा क्या होता है, सिक्स होता है, माइनस करो, सिक्स माइनस सिक्स करने पे क्या आएगा, जीरो, है ना। यानी कि यहाँ पर जो रिमाइंडर है ना, ये देखो लास्ट में जो आता है उसको हम लोग रिमाइंडर बोलते हैं, जानते हो ना। तो यहाँ पे देखो रिमाइंडर हमें क्या मिला, जीरो मिला। इसका मतलब आप जानते हो क्या हुआ कि टू जो है ना वो सिक्स का फैक्टर है। अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आता, कुछ और आता, सुनो जैसे मैंने यहाँ पर सिक्स लिखा, मैंने आपसे पूछा कि बताइए फाइव सिक्स का फैक्टर है या फिर नहीं है, तो चलो इसको डिवाइड करो और देखो, तो फाइव वन सा क्या होगा, फाइव होगा, माइनस करो क्या आएगा, वन। तो यहाँ पे देखिएगा जो रिमाइंडर है ना वो हमें क्या मिला, वन मिला, है ना। तो इस केस में हम क्या बोलेंगे कि फाइव सिक्स का फैक्टर नहीं है, बराबर। लेकिन यहाँ पे देखो इस वाले क्वेश्चन में देखिएगा रिमाइंडर क्या आ गया, जीरो, यानी हम बोल सकते हैं कि ये जो टू है ना टू सिक्स का फैक्टर है, यानी अगर हमें किसी भी नंबर का फैक्टर बताना है तो क्या करने का, उसको ना उस नंबर से डिवाइड कर देने का। जैसे कि मैंने आपसे बोला कि आप ना मुझे बताइए कि ये जो थ्री है ना, ये फिफ्टीन का फैक्टर है या फिर नहीं है, तो आप क्या करोगे, सिंपल सी बात है, इसको डिवाइड कर दो। अगर रिमाइंडर जीरो आया तो फिर हम बोलेंगे कि हाँ हाँ ये इसका फैक्टर है, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर हम क्या बोलेंगे कि वो उसका फैक्टर नहीं है, ठीक है। फैक्टर मतलब होता क्या है कि वो ना उसके टेबल में आना चाहिए। जैसे ये जो सिक्स है ये टू के टेबल में आता है कि नहीं, पढ़ो एक बार, टू वन सा टू, टू टू सा फोर, टू थ्री सा सिक्स, सिक्स आया ना, यानी सिक्स का फैक्टर टू होगा। ओके, देखो जैसे फाइव के टेबल में सिक्स आता है क्या, देखो फाइव वन सा फाइव, फाइव टू सा टेन, सिक्स तो आया ही नहीं, यानी हम बोल सकते हैं कि ये जो फाइव है ना ये सिक्स का फैक्टर नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जरा देख लो, अच्छा थ्री फिफ्टीन का फैक्टर है या फिर नहीं, आप चाहो तो ऐसे ही बता सकते हो। देखो थ्री के टेबल में फिफ्टीन आता है ना, थ्री वन सा थ्री, थ्री टू सा सिक्स, थ्री थ्री सा नाइन, थ्री फोर सा ट्वेल्व, थ्री फाइव सा फिफ्टीन, आया कि नहीं, मतलब थ्री इसका फैक्टर है, ठीक है। तो ये आप कैसे पहचान पाओगे, आप ना ऐसे सिंपली टेबल पढ़ के बता सकते हो, या फिर आप इसको डिवाइड करो, पता लग जाएगा, ये पांच बार में जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो, यानी कि रिमाइंडर क्या आ गया जीरो, यानी हम बोल सकते हैं कि three is the factor of fifteen. Okay, तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको क्यों बताई, क्योंकि इसका यूज यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। देखो क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें क्या लिखा है कि use factor theorem to determine whether x plus three is a is factor of x square plus two x minus three और नॉट। यानी हमें ये यहाँ पे डिटरमाइन करना है कि ये जो x प्लस थ्री है ना ये इसका फैक्टर है या फिर नहीं है, ठीक है। तो देखो अगर हमारे पास नंबर थे तो वहां पे हम सिंपली टेबल पढ़ के बता सकते थे, लेकिन यहाँ पर आप टेबल कैसे पढ़ोगे, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि रिमाइंडर उसका पता करना पड़ेगा। अगर उसका रिमाइंडर जीरो आया तो फिर हम बोलेंगे कि वो उसका फैक्टर है, और अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो फिर हम बोलेंगे कि वो उसका फैक्टर नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन, है ना। पहले पॉलिनोमियल लिख लो, यहाँ पे हम लिखते हैं कि let p of x which is equal to, मतलब ये डिविडेंड पॉलिनोमियल है ना, x square plus two x minus three, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिएगा डिवाइजर क्या है, ये क्या है डिवाइजर, एक्स प्लस थ्री, बराबर, ये होगा डिवाइजर, ये हो गया डिविडेंड। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, फैक्टर पता करने के लिए रिमाइंडर फाइंड करेंगे, क्योंकि मैंने, मैंने आपको बताया ना कि अगर रिमाइंडर जीरो आया तो वो उसका फैक्टर होगा, तो इसीलिए यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, रिमाइंडर निकालना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे देखिए रिमाइंडर क्या हो जाएगा, हम यहाँ पे ये x का वैल्यू क्या लेंगे, ये प्लस थ्री है ना तो माइनस थ्री लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि रिमाइंडर, रिमाइंडर हमारा क्या होगा, ये हो जाएगा p of माइनस थ्री। तो अगर p of minus three zero आया तब तो आप बोलोगे कि ये इसका फैक्टर है, और अगर नहीं आया तो बोलोगे कि ये इसका फैक्टर नहीं है, ठीक है।
चलो p of माइनस थ्री का मतलब क्या होता है, यहाँ पर ये पोलिनोमियल जो है इसमें हम लोग x के प्लेस पर माइनस थ्री रखेंगे। तो चलो रखते हैं, यहाँ पर लिखेंगे माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस टू एक्स है ना, x के प्लेस पर माइनस थ्री लिखेंगे, माइनस थ्री, फिर थ्री का स्क्वायर करो, थ्री थ्री से नाइन, माइनस माइनस मिलकर के प्लस हो जाएगा। फिर टू थ्री ज़ा सिक्स, यहाँ पे आएगा माइनस सिक्स माइनस थ्री, फिर क्या आएगा नाइन माइनस सिक्स माइनस, ये देखो minus six minus three, answer क्या आएगा माइनस नाइन आएगा। समझे ना कैसे, दोनों माइनस में तो दोनों जुड़ जाएंगे और माइनस माइनस मतलब दोनों माइनस में दोनों जुड़ जाएंगे और लास्ट में माइनस का साइन आएगा। नाइन माइनस नाइन करो कितना आएगा जीरो, यानी कि जो रिमाइंडर है ना वो हमें क्या मिला स्टूडेंट, जीरो मिला। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो है ना एक्स प्लस थ्री ये इसका फैक्टर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि हियर रिमाइंडर इज, रिमाइंडर कितना आया जीरो आया। सो देयरफॉर यहाँ पे लिखिएगा बाय रिमाइंडर थ्योरम, ठीक है। इस तरीके से पहले आप लिखो, फैक्टर थ्योरम है ना, तो यहाँ पे फैक्टर लिखिएगा कि therefore by factor theorem, factor theorem यही होता है फैक्टर थ्योरम, ठीक है। फैक्टर थ्योरम से हम क्या बोल सकते हैं कि x plus three is, x plus three is a factor of क्या दिया है x square plus two x minus three, ठीक है। बस इतना ही करना था, यही आपका होता है फैक्टर थ्योरम। ओके, समझ में आ गया। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। इसमें क्या लिखा है कि if x minus two is a factor of x cube minus m x square plus ten x minus twenty, then find the value of m। यानी इन्होंने अभी क्या बोला कि ये जो x माइनस टू है ना ये इसका फैक्टर है, तो फिर हमें m का वैल्यू बताना है। तो ये इसका फैक्टर है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो p of प्लस टू है ना, देखो हमें यहाँ पे प्लस टू लेना होगा क्योंकि यहाँ पर क्या है माइ-, x माइनस टू, तो माइनस टू का अपोजिट जब हम लेंगे तो क्या आएगा प्लस टू आएगा। तो अगर मतलब ये ऑलरेडी इन्होंने क्या बोला कि ये इसका फैक्टर है, यानी कि p ऑफ टू क्या आएगा जीरो के इक्वल आएगा। मतलब p ऑफ टू का मतलब क्या रिमाइंडर, तो रिमाइंडर किसके इक्वल आएगा जीरो के इक्वल आएगा, तभी तो वो फैक्टर कहलाएगा ना। तो ये चीज़ इन्होंने ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया है, ठीक है। अभी इसकी मदद से हमें m का वैल्यू फाइंड करना है, तो चलिए देखते हैं कैसे होगा। यहाँ पे हम लिखने वाले हैं सॉल्यूशन, ठीक है। जो हमारा पोलिनोमियल है p ऑफ एक्स, बताइए कितना दिया है, इसको हम लोग कंसिडर करेंगे। p ऑफ एक्स क्या लिखेंगे, let p of x which is equal to x cube minus m x square plus ten x minus twenty, ठीक है। ये हमारा क्या है पी ऑफ एक्स, यानी कि पोलिनोमियल, डिविडेंड पोलिनोमियल, ठीक है। फिर इन्होंने इस क्वेश्चन में क्या बोला है कि ये जो x माइनस टू है ना ये इसका फैक्टर है, बराबर। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि, अ, क्या दिया है, x minus two is a factor of, is a factor of P of x यानी जो गिवन पोलिनोमियल है ये इसका फैक्टर है। इसका मतलब क्या हुआ, देयरफॉर पी ऑफ टू क्या हो जाएगा, देखो हम क्या करेंगे, ये जो x माइनस टू है ना, मतलब माइनस टू का अपोजिट लेंगे तो क्या आएगा, प्लस टू, ये किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा, ठीक है। ये ऑलरेडी इस क्वेश्चन में दिया गया है, बराबर। फिर उसके बाद पी ऑफ टू निकालेंगे, तो पी ऑफ टू निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, ये जो पोलिनोमियल है इसमें जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पर हम लिखने वाले हैं, अ, क्या लिखने वाले हैं, टू लिखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या एक्स का क्यूब, यानी इधर आएगा टू का क्यूब, चलिए लिखते हैं। फिर माइनस एम इंटू एक्स के प्लेस पर हम लिखेंगे टू का square plus ten into x के प्लेस पर two minus twenty which is equal to zero, ठीक है। टू का क्यूब करो, यानी टू का मल्टीप्लाई हमें तीन बार करना है। देखो टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी यहाँ पर आ जाएगा एट, ठीक है। रुको अच्छे से लिखती हूँ, यहाँ पे आएगा एट माइनस, चलो टू का स्क्वायर करो, टू टू ज़ा फोर, यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा, फोर एम आएगा। फिर टेन टू ज़ा क्या होता है बच्चे लोग, ट्वेंटी होता है। फिर इधर आएगा minus twenty which is equal to zero, ठीक है। फिर क्या करें, तो देखिएगा यहाँ पर ये और ये दोनों प्लस में है ना, ये भी प्लस में ये भी प्लस में, तो दोनों को जोड़ देते हैं। आठ और बीस कितना होता है, अट्ठाईस होता है। फिर minus four m minus twenty which is equal to zero. वैसे इन दोनों को यहाँ पे कैंसिल भी कर सकते थे, कोई बात नहीं। चलो आगे देखते हैं, अट्ठाईस में से बीस जाएगा तो कितना आएगा, तो अट्ठाईस में से बीस जाएगा तो अट्ठारह आ जाएगा, है ना। अट्ठारह आएगा कि आठ आएगा, आठ आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया आठ, फिर minus four m which is equal to zero. अब हम क्या करेंगे, इसको उस साइड लेकर के जाएंगे, ठीक है। तो जब ये उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, minus four m which is equal to minus eight, है ना। ये इधर प्लस में है, जब उस साइड जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। अभी क्या करना होगा, तो ये जो माइनस फोर है इसको भी उस साइड भेजो। तो देखो ये इधर मल्टीप्लाई में है ना, देखो ये एम के साथ मल्टीप्लाई में है, जब उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा इस तरीके से। फिर इसको कैंसिल करो, माइनस से माइनस गया, फोर वन से फोर, फोर टू से एट, यानी कि एम का वैल्यू हमें क्या मिला, टू मिला। हमें यही बताना था ना, find the value of m, जो हमने यहाँ पर बता दिया, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा कि value of m which is equal to two, therefore value of m which is equal to two, है ना। तो यहाँ पर आपका ये जो क्वेश्चन नंबर एट था ये भी कंप्लीट हुआ, ठीक है। तो अभी हम यहीं पे रुकते हैं। कितने क्वेश्चंस हम कंप्लीट कर चुके हैं, तो टोटल एट क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, और जो अभी बाकी बचे हुए क्वेश्चंस हैं ना उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, तो आप लोग वहां से जा करके आगे वाले वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। और Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप सभी लोग जुड़ जाइए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है ना। तो चलिए फिर चलते हैं, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.